हेलो फ्रेंड्स, मैं मीनू आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। आज मैं आपके साथ एक short top का वीडियो शेयर करूँगी, जिसके लिए कॉटन का मैंने डेढ़ metre fabric लिया है। सबसे पहले हम कपड़े को फोर फोल्ड में बिछाएंगे। फोल्डेड पार्ट मैंने अपनी तरफ रखा है और ओपन पार्ट मैंने सामने की तरफ रखा है। फोल्डेड पार्ट से हम शोल्डर के लिए मार्किंग करेंगे, जो सात इंच पे करेंगे। आर्म होल भी हम लेंगे सात इंच। यहाँ से हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट प्लस डेढ़ इंच पे मार्किंग करेंगे। कमर की लंबाई लेंगे हम चौदह इंच और यहाँ से जो भी हमारी कमर का साइज होगा डिवाइडेड बाय फोर प्लस उसमें डेढ़ इंच की मार्किंग करेंगे। इन सभी निशानों को हम स्केल की सहायता से जोड़ देंगे। बैक आर्मोल के लिए हम डेढ़ इंच पर मार्किंग करेंगे और फ्रंट आर्मोल के लिए हम एक इंच पे मार्किंग करेंगे और आर्मोल का शेप ड्रॉ कर देंगे। इसमें हम बोट नेक बनाएंगे, जिसमें आगे और पीछे का गला सेम ही रहेगा। तो मैंने गले की चौड़ाई रखी है चार इंच और गले की गहराई मैंने रखी है साढ़े तीन इंच। यहाँ पर हम एक बॉक्स तैयार कर लेंगे और फिर हम उसे बोट नेक का शेप दे देंगे। शोल्डर मैंने हाफ इंच डाउन किया है। ये हमारे अपर पार्ट की मार्किंग हो गई है। अब हम इसे कट कर लेंगे। अब हम नेक की cutting भी कर लेंगे। बॉटम पार्ट के लिए हमने कपड़े के ये दो पीस लिए हैं, जिसकी लंबाई है पंद्रह इंच और चौड़ाई है फोर्टी थ्री इंच। स्लीव के लिए कपड़े को फोर फोल्ड में रख लिया है। सबसे पहले कपड़े को ऊपर से सीधा कर लेंगे। स्लीव के लिए मैंने कपड़े की चौड़ाई रखी है साढ़े आठ इंच। ओपन साइड से तीन इंच पे डाउन किया है। स्लीव राउंड रखा है मैंने सात इंच, साढ़े पाँच फिटिंग के लिए और डेढ़ इंच मार्जिन। इन निशानों को हम जोड़ लेंगे। ऊपर से हम गोलाई का शेप दे देंगे। स्लीव की लेंथ रखी है मैंने बारह इंच। इन्हीं निशानों पर हम कट कर देंगे। स्लीव को ओपन करके फ्रंट आर्मोल की cutting भी कर लेंगे।
सबसे पहले मैंने ये कुरेब पट्टी ले ली है, इसे अटैच करके हम फ्रंट और बैक नेक को रेडी कर लेंगे। ये मैंने नेक रेडी कर लिया है। अब जो हमने बॉटम पार्ट का fabric कट किया था उसको हम इस पर रखेंगे और छोटी छोटी सी चुन्नट लेके इसको अटैच कर लेंगे। ये मैंने फ्रंट और बैक पार्ट को रेडी कर लिया है। अब हम इसके शोल्डर ज्वाइन कर लेंगे और स्लीव को अटैच कर लेंगे। ये देखिए, हमने शोल्डर ज्वाइन कर लिया है, स्लीव भी अटैच कर लिया है। स्लीव पे मैंने ये डिज़ाइन बनाई है पट्टी लगाकर, यहाँ हम बटन लगा देंगे। बस अब इसे फिटिंग करनी है और नीचे से हल्का हल्का फोल्ड कर देंगे। ये फ्रॉक स्टाइल short top बनकर रेडी हो गया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.